वर्तमान युग अभाव का युग है। जीवन उपयोगी पदार्थों की दृष्टि से कोई भी वस्तु बाजार से खरीदने जाइए, पहले तो मिलेगी ही नहीं। यदि मिल भी जाए तो बहुत ऊंचे दामों में। अभाव और ऊंचे मूल्य से व्यापारी में अधिक लाभ कमाने की सहज इच्छा जागृत हुई। अधिक लाभ की इच्छा ने वस्तुओं में मिलावट के प्राणघातक, देशद्रोही और अमानवीय कृत्य को जन्म दिया। मिलावट प्राणघातक, देशद्रोही और अमानवीय। यह मिलावट औषधियों में तो और भी प्राणघातक सिद्ध होती है। दिल्ली में उपभोक्ताओं की शिकायत पर एक सर्वेक्षण किया गया। छापा मारकर सेरिडोन की टिकिया पकड़ी गई। टिकियों पर सेरिडोन के स्थान पर सारोडोन लिखा हुआ था। डॉक्टरों का मत है कि नकली सारोडोन सिर दर्द तो दूर नहीं करेगी, हाँ पेट की गड़बड़ अवश्य पैदा कर सकती है। इसी प्रकार कोडोपायरिन के स्थान पर कोडीपिन की टिक्कियाँ मिली, जिनमें एस्प्रिन और चाक पाउडर का मिश्रण था। चाक से किडनी, गुर्दे में पत्थर बन जाता है और एस्प्रिन हृदय रोग उत्पन्न कर सकती है। एस्प्रो की नकली टिक्कियाँ जो देखने में असली की तरह दिखाई देती है, एस्प्रिन मात्र का संग्रह है जो अल्प रक्तचाप का शिकार बना सकती है। विशेषज्ञों का कहना है कि इसकी कुछ गोलियां एक साथ खाने से गोली खाने वाला स्वस्थ मानव परलोक पहुंच सकता है। कानून के शिकंजे से दूर। हर महीने समाचार पत्रों के शीर्षक होते हैं, अमुक नगर में विषैली शराब पीने से 20 आदमी मर गए। कहीं 25 आदमियों की मरने का समाचार छपता है। विषैली शराब मिलावट का परिणाम है। फिर भी मजाल है कि शराब बेचने वाले पकड़े जाएं। पकड़े भी गए तो उनकी पहुंच कानून के लंबे हाथों को भी मरोड़ देती है। नकली ग्लूकोज इंजेक्शन से रोगियों की मृत्यु हो जाती है। कानपुर के लाला लाजपत राय अस्पताल के 22 रोगी नरकलोक में नकली ग्लूकोज निर्माता को कोसते होंगे। पंजाब के मोगा शहर में 50 बच्चों की मृत्यु हो गई। पता चला कि उनकी दवाई में चूहे मारने वाली दवा स्ट्राइकलिन का प्रयोग किया गया था। स्वास्थ्य के लिए हानिकारक। खाने की चीज़ों में मिलावट ने तो भारतवासियों का स्वास्थ्य चौपट ही कर रखा है। चावलों में सफ़ेद पत्थर, काली मिर्चों में पपीतों के बीज और पिसे धनिये में सूखी लीद मिलाना तो आम बात है। देसी घी में वनस्पति तेल मिलाकर विशुद्ध किया जाता है। वनस्पति में तेल मिलाकर पवित्र किया जाता है। सड़े अचार में उत्पन्न कीटाणुओं को उसी में आत्मसात कर दिया जाता है। सरसों का तेल भी शुद्ध नहीं रहा। शरीर में मलिए कुछ क्षणों में चिकनाहट गायब। खाने से मृत्यु का आह्वान। बादाम रोगन वास्तविक बादाम का प्रतिफलन नहीं, किंतु सेंट का। मिलावट का दुष्परिणाम देखिए। आंख का अंजन आंख फोड़ रहा है और दंत मंजन दांतों की जड़ों को खोद रहा है। नकली बाम सिर दर्द तो मिटाता नहीं, बदन दर्द पैदा कर देता है। शुद्ध ऊन के वस्त्र में नाइलॉन का मिश्रण होगा। शुद्ध नाइलॉन से नकली रेशमी धागे मिले होंगे। रेशम में कितनी शुद्धता है कौन जाने। सीमेंट में रेत और बालू रेत में मिट्टी की मिलावट भवन की नींव को कमजोर कर देती है। फलतः बड़े बड़े गगनचुंबी भवन अपनी आयु से पूर्व ही पृथ्वी से साक्षात्कार करने को उतावले दिखलाई पड़ते हैं।
कलयुग के बारे में विष्णु पुराण, भागवत और रामचरितमानस के कवि मनीषियों ने जो लिखा है, उसमें वे संभवतः यह लिखना भूल गए लगते हैं कि हर पाप कलयुग में अपनी मर्यादा में रहेगा, किंतु मिलावट के पाप पर भी परमेश्वर भी काबू नहीं पा सकेगा। स्वामी रामतीर्थ के जीवन की एक घटना है। स्वामी रामतीर्थ जीवन की एक घटना है। उन्होंने शिवलिंग पर चढ़ाने के लिए दूध खरीदा। दूध के रंग को देखकर स्वामी जी को शंका हुई। आचमन किया तो स्पष्ट हो गया कि दूध में जल का मिश्रण है। स्वामी जी ने पहले तो एक टक दूध वाले को देखा और फिर रोते हुए अपना सिर पीटने लगे। स्वामी जी का रुदन सुनकर अनेक शिष्य आ गए। शिष्यों ने स्वामी जी के उनके रुदन का कारण जानना चाहा तो स्वामी जी ने कहा, जो कुछ सामने है उसकी शिकायत किससे करूं? सरकार के आंख कान होते नहीं। ग्वाले के सिर पर लोभ का भूत सवार है और शिव जी पहले ही पत्थर के हो गए, इसीलिए अपना सिर पीटने के सिवाय चारा ही क्या है। शिष्य समूह में एक भक्त जो न्यायाधीश भी थे खड़े थे। उन्होंने क्रोध में ग्वाले को दंड देने की बात कही। इस पर स्वामी रामतीर्थ ने शिवलिंग बगल में दबाए और यह कहते वहां से चल दिए, पहले मुझे इस ग्वाले से कम अपराधी को खोज लेने दो, फिर मैं दंड के बारे में सोचूंगा। उपसंहार। मिलावट धन के लोभी व्यापारियों की मानसिक पतन की पराकाष्ठा है। उससे छुटकारा पाने के लिए जनता जनार्दन को सचेत रहना होगा। लोकप्रियता को दुहाई देने वाली सरकार को इस जघन्य अपराध से जनता को मुक्ति दिलानी होगी। मिलावट करने वाले संस्थानों के मालिकों को आजन्म कारावास और रिश्वत लेकर उसके जुल्म को कम करने या करवाने में सहायक अधिकारी को मृत्युदंड देना होगा, तभी इस पाप से मुक्ति संभव है। धन्यवाद। जय हिंद।